हाय फ्रेंड्स, अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
फ़र्जी फ़ोटो से Modi सरकार का मजाक बनाने की कोशिश, Fact check. एक ट्रक की तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर करके NarendraModi सरकार पर तंज कसने के चक्कर में कांग्रेस पार्टी का भारी मजाक बन रहा है। वर्ल्ड स्लीप डे यानी 15 मार्च के दिन कांग्रेस पार्टी के आधिकारिक ट्विटर हैंडल से हैशटैग वर्ल्ड स्लीप डे के साथ ट्रक की एक पुरानी तस्वीर ट्वीट की गई। इस तस्वीर में ट्रक के पीछे लिखा है, कृपया हॉर्न ना बजाएं, Modi सरकार सो रही है। सोशल मीडिया पर पार्टी के इस तरह के मजाक की काफी लोग आलोचना कर रहे हैं, लेकिन ऐसे लोग भी कम नहीं हैं जिन्होंने इस तस्वीर के कांग्रेस को निशाना बना लिया है। बीते कुछ महीनों में ऐसे बिल और शादी के कार्ड सोशल मीडिया पर काफी शेयर गए हैं जिन पर मोदी की तस्वीर या उनके समर्थकों की मोदी को वोट देने की अपील छपी हुई थी। कुछ लोग इस ट्रक की तस्वीर को उन सभी चीजों पर कांग्रेस का जवाब बता रहे हैं, लेकिन राजस्थान के पंजीकृत इस ट्रक की असली तस्वीर में ऐसा कुछ भी नहीं लिखा है जो कांग्रेस के ट्वीट में दिखाई देता है। किसी ने एडिटिंग की मदद से इस ट्रक के पीछे एक सफेद प्लेट जोड़ी है जिस पर कुछ लिखा जा सके। यह पहली बार नहीं है जब ट्रक की इसी तस्वीर का ऐसा इस्तेमाल किया गया हो। रिवर्स इमेज सर्च के नतीजे बताते हैं कि फोटोशॉप के जरिए ट्रक के पीछे न सिर्फ मोदी बल्कि कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और सोनिया गांधी के खिलाफ भी संदेश लिखे जा चुके हैं। एक्टिविस्ट और लेखिका मधु किश्वर ने पिछले साल फरवरी में यही तस्वीर ट्वीट की थी। इस कारण कुछ लोग सोशल मीडिया पर उनका मजाक बना रहे हैं। कुछ लोगों ने लिखा है कि क्या कांग्रेस और मधु किश्वर एक ही व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल हैं?
Mind द News रूम की report. Thank you for watching our video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।